दोस्तों, मैं हूं CA MANOJ GUPTA। Budget 2023 decoding series में हम बात करेंगे जीएसटी लॉ के तहत कम्पोजीशन डीलर्स के लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ी अमेंडमेंट जो है वो प्रपोज की जा रही है, जो कि उनके लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है, बेनिफिशियल है। अभी तक क्या होता था, जो भी व्यक्ति सेक्शन 10 के तहत रजिस्टर होता था एज ए कम्पोजीशन डीलर, वो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स के जरिए अपनी सप्लाई नहीं कर सकता था। कौन से ई कॉमर्स ऑपरेटर्स? जिनको सेक्शन 52 के तहत टीसीएस कलेक्ट करने की लायबिलिटी होती थी, जिनमें आप बेसिकली अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो, इन सब का नाम ले सकते हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़ी अमेंडमेंट प्रपोज की जा रही है कि अब जो कम्पोजीशन डीलर होगा वो गुड्स की सप्लाई थ्रू these ECOs कर सकता है। That means अब वो इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का यूज कर सकता है अपनी गुड्स की सप्लाई के लिए, और इसके जरिए वो intrastate supply as well as interstate supply दोनों ही कर सकता है। अभी तक इंटरस्टेट सप्लाई जो है वो परमिटेड नहीं थी, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ उसी केस में परमिटेड है जिसमें ईसीओ के तहत अब जो है सप्लाई की जाएगी, and only in case of goods. Services के केस में अभी भी कम्पोजीशन डीलर्स को यह परमिशन नहीं दी गई है। That means वो ईसीओ जिनको सेक्शन 52 के तहत टीसीएस कलेक्ट करने की लायबिलिटी है, उनके जरिए सर्विसेज की सप्लाई नहीं कर सकते। यहां पर कहा गया है सब-सेक्शन 2 और सब-सेक्शन 2A के तहत बेसिकली क्लोज डी और क्लोज सी में गुड्स और इन वर्ड्स को डिलीट किया जा रहा है। मींस पहले आपको गुड्स और सर्विसेज दोनों की ही सप्लाई परमिटेड नहीं थी, लेकिन अब गुड्स वर्ड डिलीट कर दिया गया। It means अब आप गुड्स की सप्लाई की परमिशन दी जा रही है, सर्विसेज की सप्लाई की परमिशन अभी भी आपको नहीं दी गई है। तो यहाँ पर कम्पोजीशन डीलर्स को बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। अब कम्पोजीशन डीलर क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का यूज कर सकते हैं अपनी सप्लाईज के लिए। अब वो इन प्लेटफॉर्म्स के जरिए इंट्रास्टेट सप्लाई और इंटरस्टेट सप्लाई दोनों ही कर सकते हैं। हालांकि ध्यान रखें, other than ECOs composition dealers को interstate supply, that means one state to another state supply permitted नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना है। एक बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पर जीएसटी लॉ में प्रपोज किया गया है। I hope हमारी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए हमारे YouTube channel all about taxes को।